Hello friends, welcome to Lecture Expert YouTube channel. और जैसा कि मैंने अपडेट दे ही दिया है आपको कि जो Haryana board का नाइन टू क्लास ट्वेल्थ का जो Syllabus है वो सीबीएसई की ही तरह हो सकता है, सेम Syllabus. तो इसलिए मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ कि जो आप ये Syllabus है इसको फॉलो कर लीजिए ताकि आपकी जो तैयारी है वो टाइम से हो जाए आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए। तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ क्लास ट्वेल्थ का जो Syllabus है जो कि सीबीएसई ने कम किया है, उसी बेस पे जो है Haryana board का मैं Syllabus आपको बता रहा हूँ कि ये रह सकता है। ठीक है, तो आप इस वीडियो में अगर आपके पास एनसीईआरटी की बुक है इस टाइम प्रेजेंट तो उसमें मार्क कर लीजिए, अदरवाइज़ आप कहीं पे कॉपी में लिख लीजिए। तो मैं आपको Syllabus बता रहा हूँ। और अगर चैनल पर नए हैं आप तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें और लास्ट तक ज़रूर देखें वीडियो को ताकि आपको पूरे चैप्टर्स का पता लगे। तो चलिए, जो हमारा फर्स्ट चैप्टर है इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड्स, इससे इस चैप्टर का जो टॉपिक नंबर 1.15.3 जो है field due to uniformly charge thin spherical shell, इसमें इनसाइड शेल और आउटसाइड शेल जो टॉपिक है ये सारा पूरा कंप्लीट जो टॉपिक है ये डिलीट किया है सीबीएसई ने अपने Syllabus में। तो Haryana board भी इसे Syllabus सॉरी इस Syllabus में से इसको डिलीट कर सकता है। चैप्टर टू जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस, इससे कुछ डिलीट नहीं होगा। चैप्टर थ्री करंट इलेक्ट्रिसिटी, इससे जो टॉपिक है कलर कोडिंग, एक तो ये डिलीट होगा। एक थ्री पॉइंट टेन टॉपिक जो है combination of resistor series and parallel, ये डिलीट होगा। मीटर ब्रिज की सिर्फ जो थ्योरी है वो आएगी, उसके न्यूमेरिकल नहीं आएँगे। और इंटरनल रेजिस्टेंस कैलकुलेशन है जो मीटर ब्रिज से वो भी नहीं आएगा, सिर्फ थ्योरी जो है मीटर ब्रिज की वो आएगी। Chapter number four moving charges and magnetism, इससे जो टॉपिक है साइक्लोट्रॉन ये कट कर दिया गया है four point four point two. Chapter number five से magnetism and matter five point two point three the dipole in a uniform magnetic field, और topic five point six magnetic properties of matter, जिसमें आ जाता है डायमैग्नेटिज्म, पैरामैग्नेटिज्म, फेरोमैग्नेटिज्म, इन सबको डिलीट कर दिया गया है। यानी कि ये दो टॉपिक हैं the dipole in a uniform magnetic field, एक तो इसे डिलीट कर दिया गया है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर इनको डिलीट कर दिया गया है। चैप्टर सिक्स की बात करें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, तो इससे कुछ डिलीट नहीं किया गया है। सब चैप्टर सेवन की बात करें अल्टरनेटिंग करंट, इससे जो पावर फैक्टर वाला टॉपिक है सेवन पॉइंट सेवन, उससे जो कुछ भी आता है सारा कुछ डिलीट कर दिया गया है। चैप्टर एट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, इसमें से जो टॉपिक है एट पॉइंट टू डिस्प्लेसमेंट करंट, इसको डिलीट कर दिया गया है। इसके अंदर जितने भी टॉपिक्स आते हैं सभी को डिलीट कर दिया गया है।
चैप्टर नाइन से ray optics and optical instruments, इससे topic number 9.2 reflection of light by spherical mirrors, इसके अंदर जितने भी टॉपिक आते हैं सबको डिलीट कर दिया गया है। 9.7 some natural phenomena due to sunlight, जिसमें स्कैटरिंग वगैरह आ जाता है, ये सारा भी डिलीट कर दिया गया है। जितने भी इसके अंडर टॉपिक है 9.7 के सभी को डिलीट कर दिया गया है। चैप्टर 10 वेव ऑप्टिक्स, इसमें से जो resolving power of optical instruments वाला टॉपिक है इसको डिलीट कर दिया गया है। और पोलराइजेशन 10.7, जितने भी इसके अंडर टॉपिक आते हैं पोलराइजेशन के, इनको भी डिलीट कर दिया गया है। चैप्टर 11 की बात करें dual nature of radiation and matter, इससे जो टॉपिक नंबर 11.9 है डेविडसन एंड यहाँ पर परमर एक्सपेरिमेंट आएगा, परमिट नहीं है, ये मिस्टेक है, उसको डिलीट कर दिया गया है। चैप्टर 12 की बात करें एटम्स, तो इससे कुछ डिलीट नहीं किया गया है। चैप्टर 13 की बात करें न्यूक्ली, तो इससे 13.4.2 जो टॉपिक है बाइंडिंग एनर्जी, इसको डिलीट किया गया है, सिर्फ बाइंडिंग एनर्जी को ही डिलीट किया गया है। और 13.6 से जो है रेडियो एक्टिविटी, इसके अंदर जो भी आता है अल्फ़ा बीटा गामा डीके, ये सब कुछ डिलीट कर दिए गए हैं। चैप्टर नंबर 14 से जो है जेनर डायोड, यानी कि 14.8.1 जो टॉपिक है जेनर डायोड, इसको डिलीट कर दिया गया है। तो ये सब टॉपिक्स आपके डिलीट हुए हैं क्लास 12 physics का जो syllabus है उससे, बाकी सब टॉपिक्स आएंगे। तो यही लगता है कि जो ये syllabus है यही फॉलो कर सकता है Haryana board, तो आप इसके अकॉर्डिंग तैयारी कर लीजिए अपनी। तो इस वीडियो में यही बताना चाहता था। Thanks for watching this video.